अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपको fehsion pati के साथ lace लगाने का तरीका बताऊंगी, बहुत ही इजी तरीके से। सबसे पहले मैंने शर्ट का पीस ले लिया और एक पट्टी काटी है सवा तीन इंच, और मैंने lace ले ली है। lace को मैंने उल्टे के साइड रखूँगी और कपड़े जो मैंने पट्टी काटी है उसको भी मैं उल्टे के साइड से रखूँगी और शर्ट का जो पीस है वो मैंने सीधा साइड से रखा है। ये इस तरह lace अटैच करने से हमारी lace की जो फिनिशिंग होती है वो बहुत ही प्यारी नज़र आती है और हमारी सिलाई भी नज़र नहीं आती, बहुत ही प्यारा लगता है इस तरह अटैच करना। मेरे दामन में लग चुकी है, अब मैं चौक पे लगा रही हूँ। चौक पे मैंने लगाने का तरीका ये है कि मैंने हाफ़ इंच lace भी ऊपर के साइड रखी और हाफ़ इंच जो ये पट्टी है वो भी मैंने ऊपर के साइड ही रखा और अब मैं अटैच कर रही हूँ। अब एंड में मैंने ये एक समोसा निकाल दूँगी ताकि ये हमें प्रॉब्लम ना करे और हमारी lace अच्छे से लग जाए, अटैच हो जाए। ये इस तरह देखें हमारी लग चुकी है। और ये अब मैंने दूसरे साइड का चौक मैं ऊपर से लगा रही हूँ, तो इसका भी एक मैंने समोसा रिमूव कर दिया है और अब मैं अटैच कर रही हूँ। ऊपर से भी हाफ़ इंच वन इंच का कपड़ा का रख, कपड़ा रखेंगे ताकि जो हम बाद में एंड की सिलाई लगाएं तो उसको फोल्ड करने के लिए। अब मैंने जो दामन में जो मैंने कपड़े की पट्टी लगाई थी उसको पहले से ही फोल्ड कर लिया और इसको भी मैं हाफ़ इंच के कपड़ा ऊपर के साइड फोल्ड करके स्टिच कर रही हूँ। मैंने ये सिल्क का कपड़ा लिया था एप्लिक के तौर पे, तो इसको प्रेस से फिनिशिंग दी मैंने। प्रेस से चारों तरफ बहुत अच्छी फिनिशिंग देनी चाहिए। और अब मैं एंड की सिलाई स्टिच कर रही हूँ। I hope कि आपको मेरी वीडियो बहुत अच्छी लगेगी और समझ आ जाएगा। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब देखें मैंने हाफ़ इंच का जो कपड़ा रखा था इस तरह मैं अंदर फोल्ड करके स्टिच कर रही हूँ ताकि हमारी अंदर से भी कोई गंदगी ना दिखे और फिनिशिंग के साथ हमारा वर्क नज़र आए। अब ये इस तरह मैंने इसको जो काट दिया है, जो मुझे एक्स्ट्रा लग रहा था, ज़्यादा निकल रहा था, और अंदर की तरफ दबा दिया है। देखिए कितना प्यारा लुक आया है। इससे हमारी ये सिलाई बिल्कुल भी पता नहीं चलती, सिर्फ हमारी वन सिलाई ही नज़र आती है। देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है। fehsion pati के साथ मैंने आपको lace लगाने का तरीका बताया है, बहुत ही अच्छा लगता है और इससे हमारा नॉर्मल सूट भी बहुत हैवी बन जाता है। I hope कि आपको अच्छी लगेगी। अल्लाह हाफिज़।